दोस्तों, आप में से बहुत लोग जानते और मानते होंगे कि diesel की जो गाड़ियां हैं वो दमदार होती, लोड उठाने में, पहाड़ों पर चलने में, किसी भी कंडीशन में उनका अभी भी कोई मुकाबला नहीं है। लेकिन अब इनको रिप्लेस करने बहुत सी चीजें, बहुत सी गाड़ियां मार्केट में आ गई हैं। इलेक्ट्रिक गाड़ियों की तो अब भरमार हो रही है, बैटरी पे चलने वाली गाड़ियां आ रही हैं। लेकिन एक कंफ्यूजन जो ड्राइवरों के बीच या गाड़ी मालिकों में बना हुआ है वो ये कि क्या ये उतनी ही दमदार होंगी, क्या ये उतनी कारगर होंगी? सवाल तो बहुत से हैं। ऐसे सवालों के जवाब ढूंढने के लिए आप लोग निकले भी होंगे, बहुत सी गाड़ियां इधर उधर देखी होंगी, लेकिन अब ये मानना पड़ेगा कि हाँ, अब इनके ऑल्टरनेट आ गए हैं, भरमार हो गई है और कंपनीज भी तरह-तरह का प्रयास कर रही हैं कि जो diesel की गाड़ियों का दम है वो बैटरी वाली, सीएनजी वाली या अदर गैस से चलने वाली गाड़ियों में आ सके। ऐसी ही चीजों को लेकर चर्चा करेंगे आज के प्रोग्राम लॉरी में। नमस्कार, TRANSPORT TV में आपका स्वागत है। मैं हूं असलम कुरैशी, आप देख रहे हैं प्रोग्राम लॉरी। दोस्तों, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं एक वीडियो चल रही है और ढेरों गाड़ियां खड़ी हुई हैं। BYD कंपनी की ये ट्रक है। बहुतों ने आप में से ये नाम सुना होगा और बहुतों ने नहीं सुना होगा। अब इसकी सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये सभी ट्रक इलेक्ट्रिक ट्रक है, बैटरी ऑपरेटेड ट्रक है, जिसको देखते ही एक ड्राइवर दंग रह गया और उसका रिव्यू ही कर डाला, पूरी वीडियो बना डाली, ऊपर से नीचे तक, आगे से पीछे तक। वो देखते रहे कि किस तरह ये diesel गाड़ियों से अलग है और ये जानने का प्रयास किया कि ये कारगर साबित होगी कि नहीं। BYD Q1 के नाम से ये गाड़ी है, बैटरी ऑपरेटेड है, ये तो हम बता ही चुके हैं। वैसे तो ये चाइना बेस्ड कंपनी है, लेकिन भारत में बहुत समय से गाड़ियां मैन्युफैक्चर कर रही हैं, खासकर इलेक्ट्रिक गाड़ियां। जब ये वीडियो हमारे पास पहुंची तो हमने इसकी गहनता से जांच की, रिसर्च की कि क्या खास है इस ट्रक में या इलेक्ट्रिक गाड़ियों में। कंपनियों ने अपने इश्तिहारों में यह दावा किया है कि पचहत्तर हजार किलोग्राम जीसीडब्ल्यू है इस गाड़ी का। एक बार इसकी बैटरी चार्ज करने पर लगभग 200 किलोमीटर ये चल सकती है और ढाई घंटे में पूरी चार्ज हो जाएगी, ये दावा किया है उन्होंने। इसका टर्निंग रेडियस 7000 एमएम है। टॉप स्पीड इसकी 75 किलोमीटर प्रति घंटा बताई गई है। 450 एनएम का मैक्सिमम टॉर्क मिलेगा। बाकी आप जानते ही हैं कि इलेक्ट्रिक गाड़ियों को इंट्रोड्यूस करने का मकसद यही है कि वातावरण दूषित ना हो, और अब कंपनीज ये कोशिश कर रही हैं कि ड्राइवरों या गाड़ी मालिक के लिए ये कंफर्टेबल हो और ज्यादा से ज्यादा कमाई करने वाला हो। ये दावा किया जा रहा है कि जैसे बाकी गाड़ियों में आपको खर्चा ज्यादा बैठता है, diesel वाली गाड़ियों में diesel भी महंगा है, ये आपको ज्यादा अर्निंग करके देगी क्योंकि इसमें ज्यादा मेंटेनेंस का खर्चा नहीं है। और सबसे बड़ी बात, बिना इंजन की गाड़ियां हैं ये।
अब आप सोच रहे होंगे बिना इंजन की गाड़ी है। जी हाँ, बिना इंजन की ही कह सकते हैं, क्योंकि मोटर से ऑपरेट होंगी। मोटर लगी है सभी गाड़ियों में। आप देख सकते हैं ये जो वीडियो ड्राइवर ने बनाई उसमें वो भी हैरान है कि शाफ्ट तो लगा ही नहीं है, सिर्फ क्राउन लगे हुए हैं। कंपनी बता रही है कि काफी हैवी ट्रक है ये, लेकिन आपको एक जानकारी देते चलें, ये कोई पहला ऐसा ट्रक नहीं है जो भारत में देखा गया है या भारत में चल रहा है। काफी टाइम से कई ट्रक भारत में इंट्रोड्यूस हो चुके हैं जो बैटरी ऑपरेटेड है। BYD कंपनी के साथ मिलकर एक ओलेक्ट्रा गाड़ी निकाली गई थी, इनकी बसेस भी हैं, trucks भी हैं। भारत का पहला हैवी ड्यूटी ट्रक जो माना जाता है वो आईपीएलटी को माना जाता है। आईपीएलटी यानी कि इंफ्रा प्राइम लॉजिस्टिक टेक्नोलॉजीज। बताया जाता है कि इस कंपनी ने सब कुछ अपना इंडिया में ही बनाया है, यानी कि मेड इन इंडिया कह सकते हैं आप इसे। और विदाउट पेलोड के 400 किलोमीटर चलने का दावा कंपनी ने किया था, और अगर लोड लेकर चलते हैं तो 200 किलोमीटर। 2019 में इसको इंट्रोड्यूस किया था, ट्रायल बेसिस पे चलाया गया, लेकिन उसके बाद लॉकडाउन लग गया। कंपनी ने कई दावे किए थे कि एक साथ कई गाड़ियां मैन्युफैक्चर होंगी जो रोड पर दिखेंगी, लेकिन लॉकडाउन ने सब चौपट कर दिया था। कहने का मतलब यह है कि आने वाला दौर या तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का होगा या अदर फ्यूल का। diesel जो कि महंगा हो रहा है, लोग वैसे ही हताश निराश हैं। ट्रांसपोर्ट जगत से जुड़े लोग जानते हैं कि ट्रांसपोर्ट जगत में अब कमाई तो बची नहीं है, कुछ बचा नहीं है। खासकर भारत में जगह जगह जहां भ्रष्टाचार से लोग पीड़ित हैं, कहीं आरटीओ तंग कर रहा है, कहीं पुलिस तंग कर रही है, कहीं पहुंचने में देरी हुई तो भाड़ा नहीं मिल रहा, ऐसी ऐसी चीजों से परेशान हैं। लेकिन ऑल्टरनेट तो वो भी तलाश रहे हैं कि कहीं ना कहीं दो पैसे बचें, खर्चा कम हो, मेंटेनेंस कम हो, तो उसका ऑल्टरनेट ये हो सकता है। लेकिन क्या ये कारगर साबित होंगे? आप लोग क्या समझते हैं कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। क्योंकि समतल मैदान सपाट एरियाज में तो ठीक है, लेकिन पहाड़ों पर इन गाड़ियों का क्या होगा ये तो आप भी बेहतर ही जानते होंगे, क्योंकि पहाड़ियों में ज्यादा टॉर्क की जरूरत होती है, ज्यादा पावर की जरूरत होती है। वहां पर बैटरी ऑपरेटेड गाड़ियां कितना कारगर साबित होंगी ये तो वक्त ही बताएगा। अभी तो शुरुआत है, लोग देख रहे हैं, परख रहे हैं, जांच रहे हैं। बैटरी ऑपरेटेड गाड़ियों को लेकर आपके क्या विचार हैं कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फेसबुक और ट्विटर पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। TRANSPORT TV देखने के लिए धन्यवाद।
दोस्तों, मैं जानता हूं कि ट्रांसपोर्ट के कारोबार में ढेरों चिंताएं हैं, लेकिन अब कम से कम अपनी गाड़ी के बीमे की चिंता छोड़ दें। प्रीमियम आपको सबसे कम मिलेगा, पॉलिसी में किसी तरह की कोई कमी नहीं होगी और क्लेम हॉटलाइन की सुविधा चौबीसों घंटे मिलेगी। बस गाड़ी की आरसी और पुरानी बीमा कॉपी ट्रांसपोर्ट मॉल ऐप में डालें या नब्बे आठ सौ इकतीस नब्बे आठ सौ इकतीस पर व्हाट्सएप कर दें। तो गाड़ी का बीमा सिर्फ और सिर्फ ट्रांसपोर्ट मॉल से।